जिया दोस्तों अगर आप लोग अभी ड्रीम है माल्टा जाने का आप लोग अभी सपना रहा है कि आप लोग माल्टा जाए वहाँ पर जाकर दो से तीन ला गुरूप मंदली कमानों शुरू कर दें और आप यह चाहते हैं कि हम किसी इंडियन एजेंट को साथ लाफ रुपे आज लाफ रुपे ना दे और हमें बहुत ही कम पैसों में माल्टा का वर्क वीजा मिल जाए तो आज आप एक सही वीडियो पर आगए हूँ क्योंकि आज की इस वीडियो में दोस्तों में आपको एक ऐसी इंप्लॉइमेंट एजेंसी बताने वाला हूँ जो की माल्टा में जो प्रोवाइड करवा रही है अभी कुछ ही दिनों पहले हमारे अंडे के बहुत सार लोग ऐसे हैं जिन्होंने इस एजेंसी में अपलाई किया और उनको माल्टा का वर्क वीजा मिल गया है जिन जिन लोग को माल्टा का वर्क वीजा मिला है इस इंप् का मेरा शुरू होने वाला है और kो जाएं और पहुत सारी वीदयों को देखनים के लिए नगे और आप नया चैनल, लृ और आपका नोस। particularly‌को और देखनेव के लिए और आप ऐस फ्रेविक огод surroundings , आपको देखने लिए इह। आप इस शीर ज्रॉर्क्सToone पर आना वाली है क्र अफने टोपिक हमारा हो है माल्ट वर्क वीजा का किस तरह साथ है आपकलो काफी कम पैसों में माल्टा जा सकते और कौन सी एक इंप्लोइमेटेजी का से व्हार है तो जैसे मेरा भी वीडियो में बताए था कि आपको कुछ प्रूफ दिखाने माला हो और जो प्रूफ है वह तो दोस्ता आप इसकी पर कंटिवू देखिए यह लगबाब पांसे छे लोग है जो इंडियन लोग है जिनको अभी रिसेंट ली इनकी मदस्ते वर्क वीजा मिला है यह इंडिया में ही थे और इंडिया से ही नहीं अपलाई किया था और इनको दोस्तों वर्क वीजा मिल गय पर मैंने लगबाग टू मंस पहले भी एक वीडियो बनाए थी कि इस इंप्लोइमेंट एजनसी ने विजिट किया था दुबए में और दुबए इसे भी बहुत सारे लोगों को और जोब्स प्रोवाइट करवाई हैं माल्टा में और सब्सक्तों हमारे इंडिया बहुत सा सार लाग रुपे चार्ज कर रहे हैं माल्टा बट इस इंप्लोइमेंट एजनसी की मदस सापको किस तरह से माल्टा का वर्क विजा मिलेगा वो प्रोसेस समझें तो आपको माल्टा का वर्क विजा इस इंप्लोइमेंट एजनसी नहीं हैं माल्टा की इंप्लोइमेंट और अगर आप दुबए में है तो दुबए में भी एजंसी आती रहती है तो दुबए से भी जो इंडिया, मेपाल, पाकिस्तान के लोग है वो जो है इनके थुरू माल्टा जा रहा है है इंप्लोइमेंट एजिंसी में अभी भी करणड में काफी साइज जो वेकैंसी अवेलेबल है और यहां पर आपको जोब्स बताता हूं तो आप देखिए स्कीन पर देखिए कुछ जोब्स है जो भी इनके पास करणड में अवेलेबल है तो इनमें जो जोब है दोस्तों वह जैसे शेफ के लिए वेटर, क्लीनर, ड्राइवर हो गए, इलक्ट्रिशन, कारपेंटर, कंस्रक्शन नेवर, सोच शेफ हो गए, बहुत साइज जोब निकली हुए है हाफस कीपिंग के लिए जोब निकली हुए है और फूड पैकेजिंग के भी जोब इनके पास निकली जोब निकली हुए है, तो इस सभी जोब वेकेंसी के लिए उनके पास अवेलेबल है, तो यह मादर एक ऐसी इंप्लोइमेटेजिंग जो आपको कम से कम पैसो में वर्क विजा प्रवाइड करवा सकती है, माल्टा का, अगर आप किस इंडियन एजन को साथ लाग रुप, इस इंड़ प्रवाल कृइड प्रवाइड कर सकती है, कि अगर आपको एप्रवाइशन करना है, किलीनर का या आपको एपिलिकेशन करना है किसी भी जोब में आप करना चाहते हैं, कोई भी जोब आप मालता जा करना चाहते हैं, तो आपको करना क्या है? वह हां पर मैं आपको समझा देता हूँ, सबसे पहले तो आप इक यूरो पास का दोस्तों 100 बन्होंबालिजें, क्छंग और दोस्तों साल क स्टिश्टमय बिज्डरूर में छाहिए। लैक अगर आप एपलिकेशन कर रहे हैं तो आपके कहली केम दूसाल का स्टिश्टमय का soll handed क्या है। और यह मेरी पोजिशन थी यह वहां के मेरे मेनेजर के ठीक है इस तरह से पूर आपके जो सीवी है उसमें लिखावाना चाहिए और आपका उस ही होटल यह रेस्टोरेंट का वर्क एक्सपिरियंस सर्टिफिकेट होना चाहिए ठीक है तो दोक्यूमेंट सबसे पहला आपके होने चाहिए तो बहुत सालोग तो देशतों दिखें ऐसे हैं जिनके पास वर्क एक्सपिरियंस नहीं होता है तो उनको मैंने अपनी लास्ट दिए क्या रेक्षं बनवा सकते हैं सीवी कवर लेटर यूरो पास का बनवा सकते हैं जितने अच्छा आपका सीवी चिर्ष है उतना ही जलना आपका selection होगा और जीनित के पास दोसों work experience certificate होता है उनका ही selection जल्द से जल्द होता है तो सीफ ये दो document सबसे पहला आपको ready करने है करवान है आप मुझे whatsapp प्रेसमेस कर सकते है काफी कम charge हों आपके दोनों document ready हो जाएने है document ready करके हमें करना क्या है करना हमें दोस्तों यह है यह जो employment agency है इस employment agency की email id पर आपको जाना है email id पर जाकर आपको अपना CV, cover letter, work experience certificate, education certificate और आपका passport और vaccination का certificate सारे document एक PDF file में बनाने है एक PDF file में बनाकर आपको करने है दोस्तों इस employment agency की email id पर से है जैसे ही employment agency आपका selection कर लेती है अगर आपका CV shortlist हो जाता है यह आपको email कर देगी हाँ आप हमें यह document और भेज़ दीजे और आप यह procedure फोलो कर लिजे और जितने भी वीजा का चार्ज ले रहे हैं है वो आपको तहीं बता देंगे जैसे मैं आपको वीडियो के स्टार्ट में बताए कि जो employment agency काफी कम चार्ज ले रहे हैं माल्टा के लिए और आपका जो process रहेगा कितने दिन कर रहे हैं वो सारा आपको समझा देंगे बट जो आपको काम करना हो यही करना है कि पहले आपको जोब application करना आपको अपने document के पास send करने तभी दोस्तों possible होगा कि आपका selection हो पाए तो यह एक ऐसी employment agency दोस्तों जो आपका माल्टा जाने का dream पूरा कर सकते हैं इस employment agency में application की जोब के लिए और देखो जैसे कि आप से बिलों को पता होगा कि अगर आप दोस्तों माल्टा जाना चाहते हैं तो माल्टा जाने के लिए जादा education की दूरत नहीं होती है अगर आपका और नोर्मल कम education का भी background आप अप पड़ी लिकाँ आप तब भी माल्टा जा सकते हो जादे इंगलिश आपको नहीं आती तब भी आप माल्टा जा सकते हो ठीक है और आप को कोई एक क्यूशन और रहता है सब लोग का कि हमारी एज 55 एर है या 46 है तो क्या हम अप्लाई कर सकते हैं माल्टा के लिए तो अगर आपके फिप्टी फाइर के नीचे है तो आप माल्टा के लिए अपका जो सिलेक्शन हो जाएगा माल्टा यह यूरोपें कंट्री का पार्ट है आ मैं आपको वीडियो के स्टार्डम बताए कि मैं तीन कंट्री विजिट करने वालों भी मलेशा थाइलेंड और सिंगापोर तो वहां की वीडियो आपको मेरे ने चनल पर देखने के लिए आप उस मेरे ने चनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और काफी इंफॉर्मेटिव वीडियो आपको हमाँ पर फ्यूचर में काफी जल देखने के लिए मिलेगे और बाकिया आज की वीडियो आपकर कैसे लाइक कमेशने में जरूर बताना वीडियो पसंद रहते हैं वीडियो को लाइक शेयर जरू करना और चलने को सब्सक्राइब कर देरा है